भारत में बहुत से लोग ऐसे हैं जो एक नई बाइक का इंतजार कर रहे हैं और आज हम ऐसी ही 10 बाइक की बात करेंगे जो की कुछी महीनों के अंदर भारती ये बजार में लॉंच होने वाली है तो यहाँ पर नंबर 1 पर आती है यामाहा फेजर 150 ये एक एंट्री लेवल की कम्यूटर बाइक है जिसकी प्रैजंग रहेगी 1,10,000 रुपे बाइक का जो लुक से बहुत ही शानदार है आप दो लोग आराम से कमफरेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे जो हैंडल की पोजिशनिंग है वो भी एकदम अपराइट हो तो आपको बैक पेंज जिसी कोई भी दिखत इसमें फेस नहीं करने पड़ेगी जुसका टैंक के उसपेज आपको काउल मिलता है वो बाइक को काफी स्पोर्टी अपेरेंस देने में मदद करता है 149 सीसी का सिंगल सिलेंडर एर कूल इंजिन आपको इसमें मिलेगा जो कि BS6 कम्प्लाइन रहेगा 14 बीच्प की टेकनालोजी मिलेगी तो जो इस किड़ वगेरा होने के चांसेज है वो इस बाइक में थोड़े कम फेस करने पड़ेंगे आपको सामने आपको डिस्क प्लेट मिलेगी और पीछे आपको ड्रम रिक मिल जाने वाला है अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक 2023 तक ये बाइक भारती बाजार में लॉंच होने वाली है नमबर टू पर आती है हॉंडा CB125R ये एक रेट्रो नेकिड बाइक है जिसका लुक्स यहां पर आप सबको पसंद आने वाला है इस बाइक की कीमत रहेगी एक लाख दस हजार रोपे जो बाइक का लुक्स वो इल्कूल इंजन आपको इसमें मिलेगा जिसमें आपको 14.7 बहपी की पावर और 11.6 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नमबर ओग गेर्स आपको इस बाइक में 6 मिल जाने वाले हैं उसमें आपको डूवल चैनल ABS मिलेगा और डिजिटल इंस्टुमेंट कंसोल जाएगा और डूवल डिस्क प्लेट आपको इस बाइक में देखने को मिल जाने वाली है अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारती बजार में लॉंच हो जाएगी तो नॉवंबर 2023 में ये बाइक कंफर्म भारती बजार में लॉंच होने वाली है नमबर 3 पर रहेगे around 150,000 रुपीज अगर लुक्स को देखें तो बाइक का लुक्स बहुत ही बढ़िया है handle का जो posture वो भी upright है तो back pain जिसे कोई भी दिक्कत नहीं आएगी दो लोग आराम से बाइक में travel कर लोगे सामने आपको halogen headlamp मिलेगा पीछे आपको bulb tail light मिलेगे और bulb indicators इसमें offer किये जाएंगे और इसमें मिलेगा आपको 124cc का single cylinder liquid cooled engine जिसमें आपको 12bhp की power और 11Nm का torque मिलेगा और इसमें आपको number of gear 6 मिल जाते हैं जो panniers है वो भी आपको यहाँ पर standard मिलेगे तो जब आप bike खरीदो के तो उनके साथ ही आपको मिल जाने वाले हैं small digital display आपको यहाँ पर मिलेगा inverted fork suspension आपको सामने मिलेगे पीछे आपको monoshock suspension मिलेगा dual disc with dual channel ABS आपको इस bike में मिल जाने वाला है अब अगर बात कर लेते हैं कि यह bike कब तक भारती बजार में लॉंच हो जाएगी तो December 2023 में यह bike confirm भारती बजार में लॉंच होने वाली है number 4 पर आती है husk verna sword billion 125 husk verna company की 250cc की bike भी भारत में चलती है लेकिन दिन बदिन उसकी sales भी गिरती जा रही है तो अपनी sales बचाने के लिए और company की इज़त बचाने के लिए वो लोग 125cc की bike launch कर रहे हैं जिसकी pricing रहेगी 1,25,000 रुपे bike का जो लोग के वो identical रहेगा अभी की sword billion 250 से और इसमें आपको जो electricals हैं वो भी आपको same मिल जाने वाले हैं बाइक में आपको मिलेगा 124cc का single cylinder liquid cooled engine जिसमें आपको 14.5 bhp की power और 12 Nm का torque मिलेगा और number of gears यहाँ पर आपको 6 मिल जाने वाले हैं डिजिटल instrument console आपको offer किये जाएगा single channel ABS ही मिलेगा आपको spoke wheels देखने को मिलेंगे सामने आपको telescopic suspension मिलेगा यहाँ पर cost cutting की जाएगी और पीछे आपको monoshock suspension मिल जाने वाला है बाकि आपको दोनों ही wheels पर यहाँ पर disc brake मिल जाने वाले हैं अब अगर बात कर लेते हैं कि यह bike कब तक launch हो जाएगी तो October 2023 में यह bike confirm भारती बजार में launch होने वाली है नमबर 5 पर आती है Honda CL250 यह जो bike है यह एक scrambler bike है जिसकी pricing रहेगी 2,00,00 रुपे यहाँ पर यह जो bike है इसका जो looks है वो आपको बहुत पसंद आने वाला है आप दो लोग आराम से comfortable होकर इसमें travel कर लोगे जो handle की positioning है वो भी upright है तो किसी भी चीज में आपको uncomfortability नहीं लगने वाली है और जो bike का exhaust positioning है वो bike के looks को काफी enhance कर देता है bike में यहाँ पर आपको मिल जाता है 249 CC का single slander liquid cooled engine जिसमें आपको 27 BHP की power और 21 Nm का torque मिलता है और यहाँ पर आपको number of gears 6 मिल जाने वाले है सामने आपको LED headlights मिलेगी LED indicators और LED tail light इस bike में offer हो जाने वाली है digital instrument console आपको यहाँ पर मिलेगा सामने आपको telescopic suspension मिलेगे पीछे आपको monoshock suspension मिलेगा dual channel ABS और dual disc brake आपको इस bike में offer कर दिये जाते हैं अब अगर बात कर लेते हैं कि यह bike कब तक भारती बजार में launch हो जाएगी तो December 2023 में यह bike confirm भारती बजार में launch होने वाली है number 6 पर आती है Lex Moto LX 125 यह एक fully fed bike है जो youth को काफी पसंद आने वाली है sports bike category में यह bike आती है जो bike की handling है वो भी यहां पर बहुत ही तगड़ी है और जिसका सामने के design वो यहां पर थोड़ा बहुत R15 V3 जैसा लगता है bike में आपको LED headlights मिलेंगी पीछे आपको LED tail light और LED indicators आपको इसमें offer हो जाने वाले हैं bike में आपको मिलता है 124 CC का single cylinder liquid cooled SOHC FI engine जो की BS6 compliant रहेगा जिसमें आपको 12 BHP की power और 11 Nm के torque मिलेगा और number of gears यहां पर आप उच्छा है मिल जाते हैं bike में आपको dual disc with single channel ABS offer होने वाला है analog और digital का meter आपको यहां पर मिलता है fully fed में यह bike आती जिसमें आपको बहुत ही बड़ी लुक्स मिल जाता है सामने आपको telescopic suspension मिलेंगे पीछे आपको monoshock suspension मिलेगा और 13.5 liter की fuel tank capacity आपको इस bike में मिल जाने वाली है बाकि अगर बात कर लेते हैं कि यह bike कब तक launch हो जाएगी तो September and या फिर October के starting में यह bike confirm भरती बजार में launch होने वाली है नमबर 7 पर आती है Yamaha XSR 155 इस bike की जो demand है वो दुनिया में बहुत जादा है और इंडिया में भी इस bike के fans आपको बहुत जादा मिल जाने वाले हैं 1,75,000 रुपीज इस bike की कीमत रहेगी राइटरो डिजाइन में इस bike की looks आती है और जो overall looks मुझे भी इस bike की definitely बहुत ज़दा पसंद आती है सामने आपको LED headlights मिलेगी LED indicators आपको इसमें मिलेगे LED tail light आपको offer की जाएगी bike के engine की बात करत तो इसमें आपको मिलेगा 155cc का single cylinder liquid cooled engine जिसमें आपको 19.3bhp की power और 14.7nm का torque मिल जाता है और number of gears इसमें आपको 6 मिल जाते है bike में आपको digital meter मिलेगा upright handle bar मिलेगा तो किसी भी चीज़ को लेकर दिक्कत नहीं आएगी आपको चलाने में dual disc with single channel ABS यहाँ पर आपको offer की जाएगा सामने आपको USD fork suspension मिलेगा पीछे आपको monoshock suspension मिलेगा और neo retro bike के अंदर ये bike आती है जैसेक में आपको बताया तो बहुत ही बड़ी है bike कुछ महीनों के अंदर भारती बजार में आने वाली है तो ये जो bike है ये December 2023 में भारती बजार में launch होने वाली है नमबर 8 पर आती है Yamaha MT 125 Yamaha की MT वैसे भी भारत में बहुत जादा famous है और इसके 125cc की bike कुछी दिनों में भारती बजार में आने वाली है एक लाख तीस हजार रुपेस की कीमत रहेगी bike का जो looks है वो अभी की जो MT 15 चलती है उसी से similar होने वाला है वैसे कुछ electricals भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे इस bike में आपको मिलेगा 124cc का single cylinder oil cooled engine जिसमें आपको 14 bhp की power और 11 Nm का torque मिलेगा और number of gears यहाँ पर आपको 6 मिल जाने वाले है bike में आपको all digital console मिलेगा dual channel ABS Yamaha की advanced technology आपको यहाँ पर offer की जाएगी जो bike की build quality हो उससे कोई compromise नहीं किये जाएगा और telescopic front suspension पीछे आपको monoshock suspension मिल जाने वाला है अब अगर बात कर लेते हैं कि यह bike कब तक launch हो जाएगी तो October 2023 में यह bike confirm भारती बजार में launch होने वाली है number 9 पर आती है Keyway RKF 125 यह एक naked street fighter bike है जिसकी pricing रहेगी 1,40,000 रुपे और यह जो bike है यहाँ पर आप सब को पसंद आने वाली है बहुती sporty और eye-catchy look आपको इस bike में मिल जाता है जो electrical setup है वो भी आपको price के साब से बहुती बढ़ी हैस bike पे मिल जाने वाला है 1,24 cc का single cylinder liquid cool engine आपको यहाँ पर offer किये जाएगा जिसमें आपको 15 bhp की power और 13 newton meter का torque मिलेगा और number of gears यहाँ पर आपको 6 मिल जाने वाले है bike में आपको digital meter मिलेगा, telescopic front suspension मिलेगा पीछे आपको monoshock suspension मिलेगा, single channel ABS और dual disc आपको इसमें offer कर दिये जाने वाले है तो जो bike का looks है वो भी बहुत ही शानदार, जो sitting posture है वो भी bike का बहुत ही बढ़िया है अब अगर बात कर लेते हैं कि यह bike कब तक launch हो जाएगी तो दोस्तों November 2023 में यह bike confirm भारती बजार में launch होने वाली है number 10 पर आती है Honda CB150R इस bike का जो looks है वो यहाँ पर आप सबको बहुत पसंद आने वाला है बहुत ही bold और muscular look आपको यहाँ पर मिल जाता है 1,60,000 रुपेज bike की कीमत रहेगी सामने आपको LED headlights, LED indicators और bulb tail light आपको इस bike में offer होने वाली है bike में आपको मिलेगा 149 CC का single cylinder liquid cooled engine जिसमें आपको 20 BHP की power और 13 Nm का torque मिलेगा और number of gears यहाँ पर आपको 6 मिल जाने वाले है bike में आपको all digital instrument console मिलेगा dual channel ABS with dual disc सामने आपको USD fork suspension और पीछे आपको monoshock suspension मिल जाने वाला है तो overall price को सबसे बहुत ही आपको feature वाली bike यह आने वाली है अब अगर बात कर लेते हैं कि यह bike कब तक launch हो जाएगी तो January 2024 में यह bike confirm भारती बजार में launch होने वाली है बागे दोस्तों आप comment करके बताओ कि इन 10 bikes में से आपको कौन सी bike सबसे ज़्यादा पसंद आई है तो मैं देखिए आप सभी को यह video पसंद आई होगी और अगर आपको यह video पसंद आई है तो उसको like करो, share करो और अगर आप मेरे चैनल पर नए आया हो तो subscribe करके bell icon दबा दो क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसी ही videos लादा रहता हूँ अब एक लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos